CLASS 8 एक्सरसाइज 1.1 का प्रश्न तीन है, इसका पहला भाग हम करने जा रहे हैं। यह है x बराबर ग्यारह बटा पंद्रह के लिए सत्यापित कीजिए कि माइनस ऑफ माइनस एक्स बराबर x होता है। तो अभी हम देखेंगे माइनस ऑफ माइनस एक्स बराबर x हमें सिद्ध करना है। तो माइनस का निशान, ब्रैकेट माइनस और x हमें दिया हुआ है ग्यारह बटा पंद्रह। हमें सिद्ध करना है कि यह x x है ग्यारह बटा पंद्रह के, यानी left hand side right hand side के बराबर है। तो आप जानते हैं कि माइनस इंटू माइनस होता है प्लस, माइनस माइनस प्लस, तो ये आ गया प्लस ग्यारह बटा पंद्रह और यहाँ भी है ग्यारह बटा पंद्रह। तो आप देख रहे हैं कि लेफ्ट हैंड साइड जो है वो राइट हैंड साइड के बराबर आ गई है, तो आप लिख देंगे सिद्ध हुआ। इसी प्रकार से इसका दूसरा भाग है x बराबर माइनस तेरह बटा सतारह, इसे आप स्वयं कीजिएगा। प्रश्न छह है, छह बटा तेरह को माइनस सात बटा सोलह के व्युत्क्रम से गुना करो। तो छह बटा तेरह को हमने गुना करना है माइनस सात बटा सोलह के व्युत्क्रम से करना है, और हमने सीखा था कि व्युत्क्रम का मतलब होता है किसी भी संख्या का उल्टा। इसे हम गुणनात्मक प्रतिलोम भी कहते हैं। जैसे दो का व्युत्क्रम होगा एक बटा दो, तो ऐसे ही यहाँ माइनस सात बटा सोलह, इसका जब व्युत्क्रम आ जाएगा वो आ जाएगा माइनस सोलह बटा सात। जो हर था वो अंश बन गया, जो अंश था वो हर बन गया। इसे कहते हैं व्युत्क्रम। तो छह बटा तेरह का व्युत्क्रम नहीं है, छह बटा तेरह को गुना करना है तो बीच में गुना का निशान लगाया माइनस सात बटा सोलह के व्युत्क्रम से, तो माइनस सात बटा सोलह का व्युत्क्रम हो गया उल्टा माइनस सोलह बटा सात, इसे हमें गुना करना है। तो ये यहाँ पर कुछ भी आपस में कोई भी किसी के पहाड़े पर नहीं कट रहा, तो हमारे पास आ गया छह गुना सोलह छियानवे, साथ में साइन माइनस का बटा तेरह साते इक्यानवे, तो ये हमारा उत्तर है। इसके बाद आठवां प्रश्न है, क्या माइनस एक सही एक बटा आठ का गुणनात्मक प्रतिलोम आठ बटा नौ है, क्यों अथवा क्यों नहीं? आइए देखते हैं। हमें संख्या दी गई है माइनस एक सही एक बटा आठ, इसे यदि लिखना हो तो हर रहेगी आठ, ऊपर के लिए हम क्या करेंगे, आठ को एक से गुना करेंगे तो हमारे पास आएगा आठ, इस आठ में ऊपर वाला एक प्लस कर देंगे तो ये आ जाएगा नौ, यानी हमारी अंश बन गया नौ, साथ में साइन है माइनस का।
इसका मतलब माइनस एक सही एक बटा आठ को माइनस नौ बटा आठ लिखा जा सकता है। यदि प्रश्न के अनुसार इस संख्या का गुणनात्मक प्रतिलोम यह है, यदि माइनस नौ बटा आठ का गुणनात्मक प्रतिलोम आठ बटा नौ है तो इन दोनों को गुना करके एक आना चाहिए। यही गुणनात्मक प्रतिलोम की परिभाषा है। एक संख्या का गुणनात्मक प्रतिलोम वही होगा जिसको उस संख्या से गुना करने पर एक आए। आइए देखें, आठ से आठ कट गया, नौ से नौ कट गया, ये आया माइनस एक गुना एक माइनस एक बराबर एक। लेकिन यहाँ देख रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड पर आया है माइनस एक, राइट हैंड साइड पे आया है एक, जो कि बराबर नहीं है, जो कि बराबर नहीं है। तो हम लिखेंगे left hand side right hand side के बराबर नहीं आई, अतः माइनस एक सही एक बटा आठ, ये प्रश्न में से लिख रहा हूं मैं पूरी लाइन, माइनस एक सही एक बटा आठ का गुणनात्मक प्रतिलोम आठ बटा नौ, आठ बटा नौ नहीं है। इसी प्रकार से इसका अगला प्रश्न देखते हैं हम। क्या तीन सही एक बटा तीन का गुणनात्मक प्रतिलोम जीरो पॉइंट तीन है? क्यों अथवा क्यों नहीं? बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह है। तीन सही एक बटा तीन, हर का हर लिखा तीन, ऊपर तीन गुना तीन नौ प्लस एक दस, ये आ गया दस बटा तीन। यदि दस बटा तीन का गुणात्मक प्रतिलोम जीरो पॉइंट तीन है, ये है प्रतिलोम जीरो पॉइंट तीन है, तो इन दोनों को गुना करके एक आना चाहिए। दस बटा तीन गुना जीरो पॉइंट तीन का दशमलव हटाएंगे तो नीचे आ जाएगा दस, ये दशमलव हटा दिया, राइट हैंड साइड पे लिखा है एक। अब देखिए दस से दस कट गया एक, तीन से तीन कट गया एक, एक गुना एक होता है एक, यहां लिख देता हूं, और राइट हैंड साइड पे भी है एक, तो देखिए लेफ्ट साइड राइट साइड के बराबर आ गई। तो हाँ, तीन सही एक बटा तीन का गुणनात्मक प्रतिलोम शून्य दशमलव तीन है।